नमस्कार दोगतों आज हम देखने वाले हैं कि गूगल AdWords keyword tool जो हैks इसमाल कैसे करें इसके लिए सबसे पहले आपको एक Google AdWords account बनाना है इसके लिए आपको एक Gmail address चाहिए Gmail address बनाने के बाद आप इसमें लॉग इन कीजिए लॉग इन करने के बाद आपको बहुत सारे काईटिरिया डालने पड़ते हैं इसमें अब जब पहली बार लॉग इन करोगे तो आपको ऐसा स्क्रीम मिलेगा इसमें आपको यह सब डालना पड़ता है कि आपका इमेल एटरिस तो आटो फिल हो जाएगा वेबसाइट अगर है तो डालना पड़ेगा यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है आपको परस्मेलाइज टिक्स और रेकिमेंडेशन चाहिए कि नहीं तो अगर आपको नहीं चाहिए तो आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं वेबसाइट अगर आपके पास कोई भी वेबसाइट नहीं है तो आप ब्लॉग स्पॉट भी ढाल सकते हैं इसके बाद आपको कंटिंव पे क्लिक करना पड़ेगा तो पास्वर्ड और इमेल डालने के बाद आपको ये पेज दिखता है मैंने वेबसाइट जो उसने पूछा था मैंने ब्लॉग स्पॉट डाला आप अपना वेबसाइट डाल सकते होँ पे तो इसके बाद आपको कंटिंव क्लिक करना है इमेल अड्रेस वेरिफाइब करके आपको कंपल्स्रिली यहां पर एक कैंपेंड सेट अप करना है अगर आपको गूगल अड्वर्ड कीवर्ड टूल इस्तमाल करना है लेकिन घबराये ने कि आपको कोई पैसा नहीं देना है कुछ भी नहीं है तो आप क्या करें यह बाइड डिफॉल्ट आपका इज़ इंपॉर्टन है कि आपका लोकेशन इंपॉर्टन है आप इंजिया सेट करें यहां पर यहां पर सिर्फ सेव एंड कंटिंउ करें तो मैं यहां कुछ भी टेस्ट डाल रहे हूं तो दाद इतल रहे हूं तो मैं तो आगे बढ़ने वे थिक्षे यह संपल आड दिखा रहे हूं यहां पर एंड मैं सेव एंड कंटिन्यू कर रहे हूं यह मैं को आद वर्ट डैश्पोल में जाना है दूसरे टाब में अद्वर्ट डैश्पोल रहे हूं तो आद्वर्ट डॉगल.पॉम इसमें आपको अपना डीटेल्स आड करना है। यह बिलिंग डीटेल्स है तो यहां पर अगर आपने जो भी बिलिंग प्रेश्पोल सेट किया है यह वान टाइम सेट अप है आप इसको बदल नहीं सकते तो अगर आप हारत में है तो इंडिया सेलेक्ट कीजिए अगर आप उनाइट स्टेट में है तो यूएस पैसे आप इसको चेंज करने ही सकते है तो आप जो भी है यहां पर करेक्ट इंफॉर्मेशन दीजिए पिकाज अभी एडवर्ट कीवर्ट टूल यूज करने के लिए आपको पैसे देने की जर्वत नहीं है लेकिन अगर आपने यह फूचर में अगर आगे जाके आपको आपको आपक आपको पैसा देना पता है जब तब इसमें वो कंट्री के हिससाफ से आपको करनसी चार्ज होगा इसलिए तो फिर आप यह सब पिल कर सकते हैं मेरा यह इंडिविच्वल अकाउंट है मेरा कोई टैन नहीं है देखते हैं क्या-क्या कंपल्सरी है इसके लिए आप खेव एंड कंटिने फिप्रीजे जो भी कंपल्सरी है आपको रेड में दिखनेगा तो आप कुछ भी डाल सकते हैं यहां पे मैंने इसको मैन्यूल पेमेंस किया है ऐख देखते हैं अगर यह एक्सप्स करता है तो चूज अपेमेंस आइड आप आप शूज नेक्स बांकिन आप रख चाहनों। अपर रभी किजिए and confirm your campaign settings, मैं अग्रीऊ लिए टुछ 10 ठेक्टिसिंग and i'm saying save and continue a pop-up आया मैने इसको जोर दिया and I am going to say I will skip this step and pay later मैं भाद में पैसा भरूँगी तो यहाँ पर आ गया congratulations on your new AdWords account आपका AdWords account अभी खुल गया है इसका अपने जो setup क्या है इसका मतलब नहीं है कि आपका यह जो account live है या फिर आपके पैसा कुछ कटेगा मैंने कहीं पर भी अपना details नहीं डाला मैंने वो net banking चूश किया था और उसमें कुछ भी नहीं डाला तो सिर्फ एक account सेट हुआ है account के बिना आपको यह campaign है campaign के बिना आपको यह AdWords टूल इस्तमाल नहीं करने देगा Google AdWords और यह जरूरी है आपके लिए तो यह हमारा एक basic campaign बन गया है आप इसको लाइब करना चाहते है तो पैसा बना पड़ता है जो हम नहीं करने वाले हैं हमको सिर्फ AdWords keyword टूल इस्तमाल करना है तो Google चाहता है कि आप Google AdWords campaign से ही जो Google AdWords में पैसा डाले वही टूल यूज़ करें तो हमने भी ऐसा ही campaign सेट किया है अब यह हमारा मर्जी है अगर हम वह campaign आगे लेके like करें या नहीं तो यह है आपका campaigns का dashboard Google AdWords का इसको dashboard बोलते हैं जहां पर आप एक सकते हैं बहुत सारी चीज़े हैं जैसे कि मैं यहां पर welcome आप चाहिए तो यह help ले सकते हैं basically step by step आपको guide करेगा कि कैसे आप account set up करें मुझे इसकी जरुवत नहीं है तो मैं इसको cancel करने वाली हूँ and पूछ रहा है are you sure do you want to exit this guide हाँ मुझे link यह है तो मैं exit कर रही हूँ तो अभी आप देख सकते है कि आपका एक जो आपने अभी जो steps follow किया था यह default campaign बन गया है इसके बाद भी आप वो google adwords keyword tool इसके लिए उपर आप देख सकते हैं यह आप एक link है tools आप इसके click कीजिए तो यह अभी आपको जो आने वाला screen पे आप keyword planning कर सकते हो तो यह है आपका google adwords keyword planner आप इसमें यहाँ पे search for new keywords यह वाला इस्तमाल कर सकते हैं और यहाँ पे आप अपना जो भी जैसे की mail art mail art enter कीजिए और फिर जो भी आपको keyword पे research करना है आप वहाँ पे डालिए फिर यहाँ पे अगर specifically आपको कोई और website जैसे की आपको कोई website person आये या फिर आपका खुद का website है या पे डाल सकते हैं तो इसके मिस्ताबिक keywords आपको दुखाएगा आप targeting भी खर सकते हैं मैं generally country wise target करती हूं तो मुझे इंडिया में अजर राइंड करना है तो मैं इंडिया select करने इंडिया country and इसमें save करने अजर यहाँ पे जो है आप negative keywords यहां की आपको कुछ paid या फिर free या कुछ terms आपको नहीं चाहिए वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं तो यह keyword जो results में से वो keywords निकाल देता है तो यह अभी दिखा रहा है कि nail art के लिए hundred thousand to one million average monthly searches है आप देख सकते हो कि को फॉर्ट सारा यह volume मुखत है अच्छा keyword है यह but यह जो competition है यह SEO competition नहीं है that is one यह सबसे एक बड़ा mistake है SEO लोग क्या बोलते हैं कि यह low competition है तो easy है rank करना आप इसको indicator सोच सकते हैं लेकिन यह keyword जो है adwords के लिए competition है तो आपका जो ad है ऊपर rank करेगा कि नहीं और कितने आसान से rank होगा उसका competition factor है SEO का नहीं है अगर adwords में वह मुश्किल है तो generally हम सोच सकते कि SEO में भी वह मुश्किल हो सकता है यह suggested bid for adwords तो 10 रुपे 52 पैसा में आपका वह minimum cost per clip cost है वह तो आप देख सकते हैं यह अलग-अलग keywords दिखा रहा है जैसे कि nail art designs, nail designs, nail polish तो आप फिर इसमें average monthly searches देख सकते हैं यह अपर इसका अगर आपको फिर like grouping करना है तो आप यह ad group ideas भी देख सकते हैं यह आपर तो वह generally दिखाता है different topics दिखाता है ad group idea में जैसे कि there is nail and art designs का एक group है and उसका generally वह पूरा सब keywords मिलाके 10,000 to 100,000 searches है फिर लोग nail polish के लिए search करते है फिर gel nails जिसका इतना जादा searches नहीं है acrylic nails, art stamps, french nails, glitter nails, polish designs तो आप ऐसे भी search कर सकते हो फिर क्या करना है कि आप अगर यह बहुत broad हो जाता है तो nail art करके जो term है बहुत मुश्किल हो सकता है rhyme करने के लिए तो आप एक सी जाजा जो words है उसको बोलते है long tail keyword तो आप long tail keyword पे focus कीजे तो मैं generally three plus length keywords पे focus करते हूं तो मैं पहले scroll down करके दिखते हूं कि कौन सा nail को बहुत interesting लगा है अभी हमने देखा कि suppose हमने देखा यह stamping nail art शायद interesting लगे तो आप इसको फिर open and preview and diagnosis है साथ क्लिक कीजे तो आप उस keyword के बारे में पूरा detail आपको मिल जाएगा अभी आपको यह भी याद रखना है कि यह जो भी searches यह लिखा रहा है मैंने इंडिया select किया था तो यहाँ पर US अगर मैंने select change किया तो दूसरा ही search volume आपको रिखेगा तो मैंने इधर इंडिया select किया था तो इंडिया में भी आप देख सकते हैं कितना search volume में ऐसे search ऐसे terms के लिए तो basically आप long tail यानि की 3 plus minimum length keywords पे focus करें तो अच्छा रहता है फिर उसका decent